Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम index number में अपना मेथड करने वाले हैं Weighted Aggregate Method। इससे पहले वाली वीडियो में गाइस हमने सिंपल मेथड किया था, सिंपल यानी कि अनवेटेड के हमने दोनों केसेस कर लिए थे। अब हम वेटेड का Aggregate Method करेंगे, प्राइस रिलेटिव नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। सो, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है guys topic exam point of view से, क्योंकि इस पर क्वेश्चन आता ही आता है। तो इसमें एक्चुअल में है क्या, चलो सीखते हैं। सो गाइस इसमें एक्चुअल में तीन बंदों ने अपने अपने फॉर्मूले दे रखे हैं। पहला बंदा है लास्पियर, दूसरा है paasche, तीसरा है fishers. ठीक है, अब इनके फॉर्मूले जो दे रखे हैं वो याद करना बहुत ही आसान है। कई बार हमें ऐसा लगता है मुश्किल है, बट बहुत आसान है गाइस। देखो प्राइस इंडेक्स का नॉर्मल फॉर्मूला होता है पी वन अपॉन में पी जीरो इंटू हंड्रेड, यानी कि summation of current year price divided by base year price into hundred. तो गाइस सबसे पहले मैं ये कहूंगी कि ये वीडियो आपको तभी समझ आएगी जब आपने बेसिक वीडियो देखी होगी प्राइस इंडेक्स की, क्योंकि इसमें जो मैं टर्म्स यूज करूंगी वो बड़ी कॉमन सी है अगर आप ये चैप्टर कर रहे हो, लेकिन अगर आप स्टार्टिंग है इस इस वीडियो से करोगे तो नहीं समझ आएगा। तो बेसिक वीडियो ज़रूर देखना कंसेप्चुअल नॉलेज के लिए। तो आपको पता है कि नॉर्मल प्राइस इंडेक्स का नंबर जो होता है गाइस वो पी वन अपॉन में पी जीरो इंटू हंड्रेड होता है। ठीक है, पी वन बोले तो करंट ईयर के प्राइस का टोटल एंड पी जीरो बोले तो बेस ईयर के प्राइस का टोटल। ठीक है, अब लास्ट ईयर का मतलब होता है कि हमें क्वांटिटी जो लेनी होती है, यानी कि यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड तो रहेगा, लेकिन जो हम समेशन लेंगे उसको क्यू जीरो, क्यू जीरो से मल्टीप्लाई करके लेंगे, यानी कि पी वन को मल्टीप्लाई करना है क्यू जीरो से, देन पी जीरो को मल्टीप्लाई क्यू जीरो से, उसके बाद उसका समेशन लेना है। तो पी वन क्यू जीरो का समेशन, पी जीरो क्यू जीरो का। ठीक है, ये इसका फॉर्मूला होता है। अब याद कैसे करें, देखो हमें क्वेश्चन में गाइस चार चीजें गिवन होती है, P zero Q zero, P one Q one, ये चार चीजें होती हैं। ये बेस ईयर का प्राइस, बेस ईयर की क्वांटिटी, करंट ईयर का प्राइस, करंट ईयर की क्वांटिटी। ठीक है, अब यहाँ पर हम बात करते हैं गाइस लास्ट ईयर का मतलब होगा आपको लास्ट ईयर की क्वांटिटी लेनी है, यानी कि बेस ईयर की क्वांटिटी। अब paasche का फॉर्मूला क्या होता है, उसका फॉर्मूला होता है, नॉर्मल हमें फॉर्मूला पता है पी वन अपॉन में पी जीरो इंटू हंड्रेड होता है। ठीक है, अब इसमें हमें क्यू वन करना है। अब ये कैसे याद रखेंगे कि किस में क्यू जीरो होगा किस में क्यू वन होगा, तो देखो paasche का मतलब होता है प्रेजेंट ईयर क्वांटिटी, तो प्रेजेंट ईयर क्वांटिटी यानी कि करंट ईयर की क्वांटिटी से ऊपर और नीचे मल्टीप्लाई होगा। और लास्ट, लास्ट ईयर में लास्ट ईयर से नाम याद रखना है इसको। ठीक है, तो एल मतलब लास्ट, पी फॉर प्रेजेंट, तो इसमें प्रेजेंट ईयर की क्वांटिटी लेनी है, इसमें लास्ट यानी कि बेस ईयर की लेनी है।
ये इन दोनों के फॉर्मूले होते हैं और fishers तो इनसे ज़्यादा महान था, उसने इन दोनों के फॉर्मूले को ही अपना फॉर्मूला बना डाला। उसने इसका फॉर्मूला उठाया P1 Q0 divided by P0 Q0 और इसका फॉर्मूला उठाया P1 Q1 divided by P0 Q1 और बाहर मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड। तो ये फिशर का होता है, fishers का थोड़ा सा डिफिकल्ट माना जाता है क्योंकि अंडर रूट निकालना काफ़ी स्टूडेंट्स को बड़ा बोरिंग सा लगता है। बट अभी हम सॉल्व करेंगे गाइस, काफ़ी आसान है, लेकिन कंसंट्रेशन की ज़रूरत होती है इसमें और कैलकुलेशन अच्छी होनी चाहिए। आप देखो, एक क्वेश्चन मैंने लिया है जहाँ पे हमें कमोडिटीज गिवन है और 2010 एंड 20, तो 2010 हमारा बेस ईयर कहलाएगा एंड 2020 हमारा करंट ईयर। उसके प्राइजेस एंड क्वांटिटीज गिवन है। अब हमें अगर लास्ट ईयर को सॉल्व करना है तो हमें P1 Q0 निकालना है, ठीक है, और दूसरा क्या निकालना है, P0 Q0। और अगर हमें paasche को सॉल्व करना है तो हमें P1 Q1 निकालना है और दूसरा P0 Q1, ठीक है। ये चार चीजें हमें निकालनी है। तो अब इसमें मल्टीप्लिकेशन का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। P1 Q0, P1 को Q0 से यानी कि आपस में मल्टीप्लाई करना है, तो कॉन्सेंट्रेशन बहुत चाहिए इसमें ताकि हम गलत नंबर से मल्टीप्लाई ना कर दें। तो अभी यहाँ पे मल्टीप्लाई करते हैं, ये हो गया मल्टीप्लिकेशन। इसके बाद है P0 Q0, यानी कि इनको आपस में करना है, तो ten into ten hundred, one hundred and five, one fifty, two hundred and eighty, ठीक है। इसके बाद P1 Q1 यानी कि इन दोनों को आपस में करना है, तो five hundred, four hundred, three hundred, one sixty, two hundred. इसके बाद P0 और Q1, तो P0 को Q1 से यानी कि यहाँ से इसको मल्टीप्लाई करना है, तो ये आ गया two fifty, three fifty and four fifty, अरे वाह, एंड टू हंड्रेड, इसके साथ साथ फाइव फोर सा टू हंड्रेड, ये आ गया। अब इनका समेशन हमें चाहिए, तो अब हम समेशन कर लेते हैं। इसका समेशन कितना आ रहा है गाइस, एट प्लस टू हो गया ten, sixteen, three four five six, six sixty. इसका कितना आएगा, फाइव आएगा एक तो यहाँ, and thirteen, two three four five six, six thirty five. इसका कितना आएगा, सिक्स जीरो दो तीन six ten one five six zero, और इसका कितना आएगा, zero five one four five zero. तो आपको ये सिंपल कैलकुलेशन करनी है जो कि मल्टीप्लिकेशन है, लेकिन ये कॉन्सेंट्रेशन की जरूरत है। इसके बाद हमें इसे सिर्फ फॉर्मूला में पुट करना है। तो P1 Q0 क्या है हमारा, six sixty divided by six thirty five into hundred.
तो अब यहाँ पे डिवाइड आपको करना है। देखो अगर ये इससे किस पर जाएगा, वन पर, बचेगा कितना, ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव टू फिफ्टी तो नहीं जा सकता, तो हम ज़ीरो लगाएंगे। फिर हो गया ये पच्चीस सौ। अब हमें सिक्स थर्टी फाइव के टेबल को कितने से मल्टीप्लाई करें कि पच्चीस सौ से कम पर आए, तो लेट फोर से करके देखते हैं, ये तो ज़्यादा आ रहा है। फिर सिक्स थर्टी फाइव को थ्री से करके देखते हैं, nineteen hundred and five, nineteen hundred and five, तो ये पच्चीस सौ से कम आ रहा है, तो वन ज़ीरो थ्री। तो गाइज ये वन ज़ीरो थ्री पॉइंट समथिंग आएगा, तो पॉइंट वाला आप पार्ट सॉल्व करना, ठीक है। इसके बाद अगर मैं paasche का सॉल्व करूं तो किस तरीके से होगा, paasche में हमारे पास है P one Q one that is fifteen sixty को डिवाइड करना है चौदह सौ पचास से, मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो पहले तो ये वन पे ही चला गया, ठीक है। अब वन पे चला गया तो ये आया वन वन ज़ीरो, ग्यारह सौ बन गया एक ज़ीरो लगा के, तो भी ये चौदह सौ पचास से नहीं जाएगा, हम ज़ीरो लगाएंगे। अब ये बन गया ग्यारह सौ। अब चौदह सौ पचास के कितने टेबल, कितने नंबर पर, तो हम लेट सपोज करो सात से करके देखते हैं एक बार, दस हज़ार एक सौ पचास, और अगर इसमें मैं चौदह सौ पचास ऐड करूँ तो वो ग्यारह से बड़ा टर्म हो जाएगा। तो इसका answer guys one zero seven point something आएगा, ठीक है। तो ये आप सॉल्व कर सकते हो, सिंपल है। अब बात करते हैं fishers की। fishers जिसका प्राइस इंडेक्स रूट में होता है, दोनों के फॉर्मूलेज आप ऐसे लिख सकते हो, है ना, लाइक जैसे P वन अपॉन में क्यू जीरो और पी जीरो समेशन लगाएंगे इंटू पी वन अपॉन में P zero Q one Q one sorry बाहर हंड्रेड। अब इसको अगर हम पुट करें गाइस तो ये देखोगे तो यही टर्म्स हैं, तो यानी कि जो ये आपका आंसर आ रहा है ना, जैसे वन जीरो आपका थ्री पॉइंट समथिंग आ रहा है, राइट। तो आप इट मीन्स आपने हंड्रेड से इसे मल्टीप्लाई किया था तब जाके आपका वन जीरो थ्री पॉइंट समथिंग आ रहा था, लेकिन यहाँ पे हमें मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड से नहीं करनी। अगर आप इसे पुट करोगे तो क्या बनेगा, सेम टर्म ही बनेगी, six sixty divided by six thirty five और पंद्रह सौ साठ डिवाइडेड बाय वन फोर फाइव जीरो, बाहर हंड्रेड है। तो ऐसे केस में आप इसे बहुत सिंप्लीफाई कर सकते हो गाइस। जो आपका आंसर आ रहा है उसमें आप हंड्रेड में दो जीरो हमने एक्स्ट्रा लगाई होती है तो दो पॉइंट दो नंबर्स के बाद आप पॉइंट लगा दो, तो ये बन जाएगा वन पॉइंट जीरो थ्री, ये बन जाएगा वन पॉइंट जीरो सेवन, ठीक है। अब हमें इसे सॉल्व करना है। एक्चुअल में क्या होता है, हम यहाँ पे हंड्रेड का मल्टीप्लिकेशन लगाते हैं, ठीक है, तो हमारे नंबर जो पॉइंट है वो दो पॉइंट के बाद आ रहा होता है, लेकिन यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हंड्रेड से नहीं है, वो बाहर है, तो इसलिए हम क्या करते हैं उसको उसके अंदर मतलब पॉइंट खिसका देते हैं। तो अगर आप सॉल्व भी करोगे तो भी आपका आंसर वन पॉइंट जीरो थ्री आएगा, चाहे करके देख लेना। तो ये एक ट्रिक है कि आप इतना सॉल्व करोगे उससे बेटर है कि आप पॉइंट पहले ही दो नंबर खिसका दो, ठीक है। अब ये हो गया।
अब हमें क्या करना है, 1.03 को मल्टीप्लाई करना है 1.07 से और बाहर है हमारा 100। तो अगर हम इसको सॉल्व करें तो ये कुछ टर्म बनेगी गाइस, बस कैलकुलेशन है इसकी जो समय लेती है आपका। आ, ये कितना आ गया, ये आएगा आपका 1 2 3 4, ये आ गया गाइस आपका अंडर रूट 1.1021 और बाहर में 100। तो अगर आप 1.1021 का रूट निकालोगे तो कितना आएगा, तो सबसे पहले 1 पे जाएगा तो रूट निकालना आना चाहिए इसके लिए। फिर आपका पॉइंट लग गया, नीचे 10 आ गया, 1 से 1 गया 0, ठीक है, तो 0 की तो कोई वैल्यू नहीं है, नीचे उतर आए 2 नंबर, 1 प्लस 1 होता है 2, ठीक है, पर ये नहीं जा सकता, तो 1.0 हमारे आ गया 2। एंड अब हमें क्या उतारना है गाइस, अब हमें कुछ ऐसा नंबर लेना है जो हमारे इससे कम होना चाहिए। तो हमने अगर नंबर लेंगे तो हमारा आंसर आएगा वन पॉइंट टू, ट्वेंटी को 2 से कितने से करें, 4 से करें, 4 पे जाएगा 96 आएगा, ठीक है। तो बॉक्स लेके भी इसे सॉल्व कर सकते हो, लाइक पूरा 1.04 मल्टीप्लाई 100, तो आपका 104 ब्रैकेट में अप्रॉक्स लिख सकते हो, क्योंकि हम लोग एकदम कैलकुलेटर की तरह तो नहीं सॉल्व कर सकते प्रॉपर, तो 104 अप्रॉक्स ले सकते हो क्योंकि अप्रॉक्स में आंसर ऑलमोस्ट सेम आ जाता है, क्योंकि पॉइंट हमें कहाँ तक सॉल्व करना है वो बात मैटर करती है। तो अप्रॉक्स लिख देना जहाँ पर भी आपका आंसर पॉइंट में 2 या 3 नंबर से ज़्यादा आ रहा होता है, तो अप्रॉक्स, ताकि टीचर को भी ये चीज़ पता चल जाए कि थोड़ा सा ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि पॉइंट में जनरली हो जाता है। सो गाइज आई होप आपको ये कंसेप्ट समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई दिक्कत है, कहीं पे प्रॉब्लम है, तो आप youtube पर कमेंट के थ्रू या फिर इंस्टाग्राम पर मैसेज करके पूछ सकते हो। Thank you.